जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। बिहार शिक्षक नियोजन को लेकर जो भी खबरें आ रही है, चाहे ऑफिशियल हो या न्यूज़पेपर के माध्यम से हो, शिक्षा विभाग से जो भी अपडेट आ रही है, करंट अपडेट आप तक साझा किया जा रहा है। और आज के मॉर्निंग के वीडियो में मैंने ये बात आप लोग से कही थी कि पंचायत चुनाव में इस बहाली पर असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये बहाली जो है पहले से चलती आ रही है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आज के जो है यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है और शिक्षा विभाग के तरफ से अपर मुख्य सचिव का स्टेटमेंट आया है। मैं आपको हर एक अपडेट से रूबरू कराऊंगा, तो चैनल पर अगर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए शिक्षा मंत्री का बड़ा बयान यहाँ पर आया है कि बहाली, शिक्षक बहाली पंचायत चुनाव का इस प्रक्रिया पर कोई असर नहीं होगा। प्रारंभिक स्कूल के चयनित अभ्यर्थियों को अक्टूबर तक मिलेगा नियुक्ति पत्र। एक बड़ी अपडेट आ रही है, अगर ऐसा होता है तो उन अभ्यर्थियों के लिए खुशी बड़ी राहत होगी, खुशी खुशखबरी होगी। और दोस्तों देख लीजिए अपर मुख्य सचिव का स्टेटमेंट है यहाँ पर कि शिक्षक बहाली, अपर मुख्य सचिव ने कहा पंचायत चुनाव का प्रक्रिया पर कोई असर नहीं होगा, यानी नियुक्ति पत्र जो है अक्टूबर माह तक संभवतः है कि आपको मिल जाएगी। एक बड़ी अपडेट आ रही है। और दोस्तों आपको बता दूं कि आज जो है पटना जो है देख सकते हैं टीम पहुंच गई है, यानी महिला अभ्यर्थी जो है पहुंच गई है। आज जो है शिक्षा मंत्री को जो है राखी बांधेगी, यानी कल जो है रक्षाबंधन है, तो आज ही ये दे, देख सकते हैं महिला अभ्यर्थी पहुंच गई है। तो जो भी अभ्यर्थी चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, ताकि दोस्तों कोई भी अपडेट आए सबसे पहले आपको मिल पाए। तो सबसे पहले दोस्तों इस न्यूज़ को पढ़ते हैं। पंचायत चुनाव से काउंसलिंग प्रक्रिया नहीं होगी बाधित, एक बड़ी अपडेट आ रही है, पटना से आ रही है ये, जो कि प्रभात खबर का है। साथ में माध्य प्रधानाध्यापक नियुक्ति के लिए जारी नियमावली में जो है सुधार हो, उसको लिए जो है संघ ने यहाँ पर देख सकते हैं। आगे कहा जा रहा है कि छठे चरण के प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षक नियोजन चल रहा है, जैसे प्राथमिक में चौरानवे हज़ार और माध्यमिक में जो है तीस हज़ार जो है चल रहा है। आगे कहा जा रहा है प्रक्रिया चल रही है। आगे आगामी पंचायत चुनाव से बाधित नहीं होगी। शिक्षा विभाग की आधिकारिक जानकारी के मुताबिक काउंसलिंग प्रक्रिया अबाधित रहेगी। दरअसल ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि पंचायत चुनाव से काउंसलिंग प्रक्रिया बाधित हो सकती है। विभागीय सूत्रों से सूत्रों के मुताबिक पहले भी ऐसा अनुभव रहा है। पंचायत चुनाव से लेकर चल रहे नियोजन प्रक्रिया पर असर नहीं पड़ेगा। दरअसल शिक्षा विभाग तीसरे चरण की काउंसलिंग से पहले उनका होमवर्क कर रहा है, खास तौर पर रिक्त रही सीटों का पता लगा रहे हैं, जहां दूसरे वजह से काउंसलिंग नहीं हो सकी है हो सकी थी वहाँ के बारे में पड़ताल की जा रही है। जानकारी के मुताबिक पंचायत चुनाव की अधिसूचना 24 अगस्त को जारी की जाएगी। उसकी अधिसूचना की तारीखों को ध्यान में रखते हुए तीसरे चरण की काउंसलिंग की तिथि निर्धारित की जा सकती है। हालाँकि नियोजन पत्र बांटने की कवायद तीसरे चरण की काउंसलिंग के बाद ही की जाएगी। दरअसल अभ्यर्थियों के दस्तावेज़ जाँच प्रक्रिया अभी शुरू होनी है। देखा गया है कि पहले और दूसरे चरण काउंसलिंग खत्म हुई कई दिन गुजर गए के बाद भी अभी तक कई जिलों में एनआईसी वेबसाइट पर चयनित अभ्यर्थी की सूची नहीं डाली है। फ़िलहाल काउंसलिंग की कवायद पर पंचायत चुनाव का कोई असर नहीं पड़ने वाला है। तो एक बड़ी खबर दोस्तों आ रही है और यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए एक बड़ा स्टेटमेंट और शिक्षा मंत्री का यहाँ पर देख लीजिए विजय कुमार चौधरी का बड़ा स्टेटमेंट आया है। क्या है? लिखा हुआ है कि बिहार शिक्षक बहाली पंचायत चुनाव पर इस प्रक्रिया पर कोई असर नहीं होगा, जो कि आज दोस्तों भास्कर के फ्रंट पेज में ही दिया गया है। आगे लिखा है कि प्रारंभिक स्कूल के चयनित अभ्यर्थियों को अक्टूबर तक मिलेगा नियुक्ति पत्र। एक बड़ी खबर आप लोग को मैं दे, दे रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर सर्टिफिकेट जाँच के बाद दिया जाएगा नियुक्ति पत्र। स्टेटमेंट दोस्तों आप देख लीजिए विजय कुमार चौधरी का, मैं थोड़ा सा इसे जूम करता हूँ। इसमें कहा जा रहा है कि हमारा लक्ष्य है कि अक्टूबर के अंत या नवंबर के शुरू तक प्रारंभिक स्कूलों के शिक्षकों को बहाली प्रक्रिया पूरी कर ले। इसके लिए विभाग पूरी तरह तैयार है। दो चरण में अधिकांश नियोजन इकाई की काउंसलिंग पूरी हो चुकी है। काउंसलिंग पूरी पारदर्शी तरीके से कराई जा रही है। आगे कहा जा रहा है, सभी नियोजन इकाई की काउंसलिंग की वीडियो फुटेज भी उपलब्ध है। पारदर्शी प्रक्रिया के लिए पूरे उपाय किए गए हैं। चयनित अभ्यर्थियों के सर्टिफिकेट जाँच के बाद नियुक्ति पत्र दिए जाएँगे। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी का बड़ा स्टेटमेंट आप दोस्तों देख पा रहे होंगे। अब दोस्तों इस खबर को पढ़ते हैं। प्रारंभिक स्कूल में नब्बे हज़ार सात सौ बासठ शिक्षकों की बहाली के लिए अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों को अक्टूबर के पहले नियुक्ति पत्र मिलने की संभावना नहीं है। यानी अक्टूबर से पहले नहीं मिलेगा, अक्टूबर तक आपको मिलने की संभावना है। साथ में दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं प्रधान सचिव का स्टेटमेंट है। शिक्षक बहाली अपर मुख्य सचिव ने कहा पंचायत चुनाव का बहाली पर कोई असर नहीं पड़ेगा। अक्टूबर से पहले प्रारंभिक स्कूल के चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र मिलने की संभावना नहीं है, जाँच के बाद दिया जाएगा। पूरी खबर को पढ़ते हैं। प्रारंभिक स्कूल में नब्बे हज़ार सात सौ बासठ शिक्षक बहाली के अंतिम चयन रूप से अक्टू अभ्यर्थियों को अक्टूबर के पहले नियुक्ति पत्र मिलने की संभावना नहीं है। नियुक्ति अक्टूबर से पहले किसी हाल में नहीं दिया जाएगा। आगे कहा जा रहा है कि बहाली प्रक्रिया का पंचायत चुनाव का असर नहीं होगा। दोस्तों देख लीजिए, मैंने इस बात का ज़िक्र किया था पहले के वीडियो में कि दोस्तों आप लोग का कंफ्यूज जो है मैं नेक्स्ट वीडियो में दूर कर दूँगा और यहाँ पर शिक्षा मंत्री ने दूर कर दिया है। देख लीजिए, तीसरे चरण की काउंसलिंग की तिथि इस माह के अंत पर जारी की जा सकती है। शिक्षा विभाग का लक्ष्य है कि सितंबर के तीसरे चरण की काउंसलिंग करा लिया जाए। रिक्त सीटों के लिए अभ्यर्थियों को और एक मौका देकर अंतिम रूप से सभी अभ्यर्थियों को सर्टिफिकेट जाँच कराने के बाद नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। यानी दोस्तों, जो रिक्त पद है, तीसरा चरण का काउंसलिंग होगा, उसके बाद आपका सर्टिफिकेट का जाँच होगा, जो चयनित हुए हैं, उसके बाद नियुक्ति पत्र, उसके बाद वेतनमान दिया जाएगा। काउंसलिंग पूरा होने के बाद शिक्षा विभाग समग समग्रता से सभी नियोजन इकाई समीक्षा कर रिक्त का आकलन करेगा, फिर अभ्यर्थियों को एक और मौका दिया जाएगा। यानी जो जो है थर्ड राउंड होने के बाद सीट बचता है तो फिर और एक मौका दिया जाएगा ताकि विषय कोटि और हिसाब से रिक्त भर दिया जाए। विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने कहा, शिक्षक शिक्षक बहाली प्रक्रिया पहले चल रही है, इस इस इसलिए पंचायत चुनाव के कारण प्रभावित नहीं होगी। पंचायत चुनाव पर इसका कोई असर नहीं पड़ने वाला है। पंचायत चुनाव आचार संहिता आचार संहिता के अनुसार नई नियुक्ति की प्रक्रिया नहीं हो सकती, यानी नई प्रक्रिया नहीं होगी। लेकिन दोस्तों ये जो है नोटिफिकेशन 2019 का है, ये 2019 में ही इसका जो है प्रारंभ हुआ था। आगे कहा जा रहा है कि प्रारंभिक स्कूल में नब्बे हज़ार सात सौ बासठ स्कूलों की शिक्षकों की बहाली के लिए दो चरण की काउंसलिंग हो चुकी है। पंचायत से नगर तक के लिए नौ हज़ार विभिन्न नियोजन इकाई में लगभग 2.5 लाख अभ्यर्थी अभ्यर्थी हैं। अब तक इस काउंसलिंग के आधार पर चालीस हज़ार सीटें भरने की संभावना है। नियोजन इकाई में कोटि विषय के हिसाब से अभ्यर्थी नहीं मिलने के कारण 50 से 40 फ़ीसदी सीटें खाली रह गई है। 50 फ़ीसदी सीटें यानी पैंतालीस हज़ार पदे जो है महिला अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित है। कोटिवार महिला रिक्त सीटों के लिए अभ्यर्थी नहीं मिलने से इस कारण लगभग पैंतीस से चालीस हज़ार सीटें खाली रह गई है। तो दोस्तों यहाँ पर सर्टिफिकेट जाँच के बाद आप लोग को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। एक बड़ी अपडेट मैंने दोस्तों आप लोग को दिया, देख लीजिए यहाँ पर, जो कि आचार संहिता पर किसी तरह का बाधा नहीं होगा, चाहे काउंसलिंग हो, नियुक्ति पत्र हो, क्योंकि ये पहले से ही बहाली चलती आ रही है। आई होप दोस्तों जो भी अपडेट आएगा आप लोग को दिया जाएगा। देख सकते हैं आज महिला अभ्यर्थी पहुँचे हैं रक्षा बांधने के लिए, यानी राखी बांधने के लिए। और जो भी अपडेट आएगा बिहार शिक्षक नियोजन को लेकर आपको लगातार अपडेट दिया जा रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही अपडेट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।